नजरें और आवाज नीची रखना, वरना दोबारा डंडा कर दूंगा।
हम किसी सरकार की पसंद के गुलाम नहीं। मुजरा सुनने आए हैं और हर कीमत पर सुनेंगे।
अपनी बेटी क्या बकता है तू?
हाँ हाँ, खूबसूरत है, जवान है, कॉलगर्ल बन के तुम्हारा पेट तो भर सकता। वो बेचारा पुलिस के डंडे खा रहा होगा इसे भगाने के जुर्म में। अब पुलिस उससे पूछ रही होगी।
DK Sapru की पहचान उनकी आवाज़ थी। इंडस्ट्री में उनका रौब था, फिर भी उनके बच्चों को यहाँ संघर्ष करना पड़ा। उनके छह में से दो बच्चों ने पिताजी के कदम पर चलने की खूब कोशिश की और काफी देर बाद वे दोनों ऊंचाई तक पहुंच पाए। इस वीडियो में हम Priti Sapru के बड़े भाई tej sapru की जीवनी पेश करने वाले हैं। Tej sapru का जन्म 5 अप्रैल 1955 में मुंबई में हुआ था। उनके पिताजी DK Sapru से आप लोग परिचित हो ही, पर उनकी माताजी Hemvati के बारे में कोई नहीं जानता। वो 30 और 40 के दशक की अभिनेत्री थी। उन्होंने 40 के दशक में चरित्र भूमिका निभाए थे। मशहूर अभिनेता Jeevan भी सप्रू परिवार के रिश्तेदार थे। Tej sapru को प्रीति और रीमा के अलावा दो छोटे भाई आर्यमन और विशाल भी हैं। बांद्रा के एक बड़े से बंगलों में वे सब रहते थे। पर एक दिन DK Sapru ने एक फिल्म का निर्माण करने के लिए किसी से पैसे उधार लिए। दुर्भाग्य से वो फिल्म बंद हो गई और DK Sapru को अपना बंगला बेचना पड़ा। उसके बाद DK Sapru अपने परिवार को लेकर जुहू आ गए। Tej sapru कहते हैं कि उन्होंने बचपन में DK Sapru को अच्छी तरह समझा था। वे एक शांत स्वभाव के इंसान थे। उनकी आवाज़ बड़ी बुलंद थी, पर वे बड़े प्यारे इंसान थे। 1963 और 1964 के साल में DK Sapru शहीद नामक फिल्म कर रहे थे, जिसमें वे हुतात्मा भगत सिंह के पिताजी का रोल कर रहे थे। मनोज कुमार मुख्य किरदार में थे और उन्हें भगत सिंह के छोटे भाई की जरूरत पड़ी। DK Sapru ने अपने बेटे तेज से वो किरदार करवाया और इस तरह से Tej sapru की पहली फिल्म 1965 में रिलीज हुई, जिसमें उनके दो शॉट थे। DK Sapru अपने सारे बच्चों को एक्टर बनाना चाहते थे, पर Tej sapru का रुझान खेल की तरफ था। बतौर बैडमिंटन खिलाड़ी वे स्टेट लेवल तक पहुंचे थे। इसके अलावा वे क्रिकेट भी खेलते थे। उस वक्त के बॉम्बे टीम के लिए उन्होंने कुछ मैच खेले थे। खेल के साथ तेज अपने कजिन भाई Kiran Kumar के साथ शूटिंग सेट पर भी जाते थे, पर DK Sapru नहीं चाहते थे कि उनका बेटा स्पोर्ट्समैन बने। Tej sapru भी खुददार किस्म के इंसान थे। उन्होंने यूनियन बैंक में नौकरी करना शुरू किया। वे सुबह कॉलेज जाते थे और दोपहर को बैंक जाते थे। उन्होंने अपने पिताजी का संघर्ष देखा था। वो बड़ा बंगला भी देखा था जिसका हॉल उनके उस वक्त के घर से दुगना बड़ा था। पिता DK Sapru किसी से इस बात का जिक्र भी नहीं करते थे। इस वजह से Tej sapru कभी भी अपने पिता से पैसे नहीं मांगते थे। उन्हें ये तो पता नहीं था कि वे अपने जीवन में क्या करेंगे, पर उन्हें अपने पिता के लिए खुद को बनाना था। Tej sapru का फिल्मी जीवन शुरू होने के पीछे उनके जीजा राकेश नाथ का बड़ा योगदान था। एक दिन राकेश उनसे मिलने आए और बोले कि कोई तो रविकांत नगैच नामक डायरेक्टर है, मिथुन दा और रंजीता के साथ बड़ी फिल्म बना रहे हैं, उन्हें क्रिश्चियन लुक वाला एक कलाकार चाहिए। राकेश ने तेज से उनसे मिलकर आने को कहा। उस दिन वे दोनों रविकांत से मिलने गए, पर तेज ने अपना सरनेम किसी को नहीं बताया, क्योंकि उन्हें डर था कि अगर उन्हें काम नहीं मिला तो डीके सप्रू का नाम भी खराब हो जाएगा। डायरेक्टर रविकांत ने तेज को देखा और पहला सवाल किया, एक्टिंग के बारे में क्या जानते हो? तेज ने ना बोल दिया। उन्होंने अगला सवाल किया, एक्शन कर सकते हो? तब तेज ने कहा कि वो मेरे से बेहतर कोई नहीं कर सकता। रविकांत ने कुछ सेकंड के लिए तेज के चेहरे की तरफ देखा और बोला, मैंने तुम्हें साइन कर लिया है, कल आ जाना कॉन्ट्रैक्ट पेपर साइन करने के लिए। तो इस तरह से tej sapru को सुरक्षा फिल्म में अभिनय करने का मौका मिला।
आज उल्टा हो गया ना सब कुछ। ये मौका मुझे मेरी तकदीर ने दिया है। तुम्हारी ये नशीली आंखें, ये गुलाबी होठ और ये संगमरमर जैसा बदन। इंस्पेक्टर विजय, कार्टर रोड पर दरिया महल के पीछे नकली शराब बनाने की भट्टी लगी है।
जिम्मा मैं उठाने के लिए तैयार हूं ना। नहीं सिर्फ मैं आपका पुराना कर्जा वापस कर दूंगा, बल्कि जिंदगी भर के लिए आपके खाने पीने का इंतजाम भी कर दूंगा।
ये वारंट मैंने नहीं, ऊपर वाले साहब ने इश्यू किया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम कानून के खिलाफ जाने की कोई कोशिश नहीं करोगे।
अगले दिन जब तेज उस डायरेक्टर से मिलने आए तब उन्होंने उनसे सरनेम पूछा। उस डायरेक्टर को जब पता चला कि तेज डीके सप्रू के बेटे हैं तो वे चौंक गए। शूटिंग शुरू हुई और tej sapru का पहला शॉट अपने चाचा जीवन के साथ था। उन्नीस सौ उन्यासी में सुरक्षा फिल्म थिएटर में लगी और पहले ही दिन से सुपरहिट हुई। ढेर सारे हफ्ते हाउसफुल थे। दुर्भाग्य से उसी साल डीके सप्रू की तबीयत बिगड़ गई। वो पूरा साल डॉक्टरों के इर्द गिर्द बीता। तेज की बड़ी बहन प्रीति का भी फिल्मी सफर शुरू हो चुका था। तबीयत बिगड़ने से पहले डीके सप्रू ने चेतन आनंद की कुदरत फिल्म साइन की हुई थी। DK Sapru shooting schedule postpone नहीं करना चाहते थे। बिगड़ी हुई हालत में भी वे कश्मीर गए और शूटिंग करके आए। दुर्भाग्य से नवंबर का महीना लगने के बाद उन्हें टाटा मेमोरियल अस्पताल में एडमिट करना पड़ा। ठीक लक्ष्मी पूजन के दिन डीके सप्रू गुजर गए। tej sapru ने इस किस्से को कुछ इस तरह बताया। जब उनके बॉडी में कैंसर डिटेक्ट हुआ तब टाटा मेमोरियल अस्पताल में उस कैंसर को निकाला गया। पिताजी डिस्चार्ज होने वाले थे, पर गवर्नमेंट छुट्टी थी, इस कारण से अस्पताल के लोगों ने अगले दिन आने को कहा। फिर अचानक सुबह सुबह अस्पताल से कॉल आया और हमें अस्पताल बुलाया गया। मैंने जैसे ही उनके रूम का दरवाज़ा खोला तो देखा कि पिताजी दरवाजे की तरफ देख रहे थे। मुझे वहाँ के लोगों ने बाहर भेज दिया। शायद उस वक्त वे जिंदा नहीं थे। वो मेरे जीवन का सबसे बुरा दिन था जिसे मैं कभी नहीं भूल सकता। अक्सर लोग अपनी माँ के फ़ैन होते हैं, पर मैं अपने पिता का फ़ैन हूँ।
DK Sapru का देहांत उनके बच्चों के लिए एक लकीर की तरह साबित हुई। ये लकीर इस कारण से बनी क्योंकि उस साल वे किसी फिल्मकार से मिले नहीं। अस्पताल में आना जाना जारी था और सुरक्षा के हिट होने के बाद भी कोई फिल्मकार उनके पास आया नहीं। सौभाग्य से उन्हें कोबरा और एहसान आपका जैसी फिल्में मिली। इसके बाद फिल्मकार उन्हें विलन वाले किरदार करने को बोलने लगे। वैसे भी तेज के पास कोई फिल्म नहीं थी, इस कारण से वे खलनायक बन गए। शायद ये उनके जीवन की बड़ी भूल थी, क्योंकि ऐसा जरूरी नहीं होता कि अगर पिता खलनायक थे तो बेटे को भी खलनायक बनना चाहिए। Tej Sapru की आंखें बिल्कुल पिता की तरह थी। शायद इस कारण से भी फिल्मकारों ने उन्हें खलनायक बनने दिया होगा। पर अगर आप देखोगे तो पता चलेगा कि ऐसे भी कलाकार थे जिनका फेस नायक बनने लायक नहीं था, पर बतौर नायक उनकी फिल्में बहुत चली थीं। ऐसे में Tej Sapru के पास अच्छी शक्ल थी और आवाज़ भी अच्छी थी। उन्हें हमेशा नायक वाले किरदार निभाने चाहिए थे, पर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। पर कहते हैं ना कि भगवान जितना झोली में डालता है उतने में ही इंसान को संतुष्ट होना चाहिए। Tej Sapru हो या उनकी बड़ी बहन Priti Sapru, वे संतुष्ट लोग हैं। उन्हें इस बात का अफसोस नहीं है कि वे कभी हिंदी सिनेमा में लीड एक्टर बन नहीं पाए। पर हमें ये भी नहीं भूलना चाहिए कि Priti Sapru पंजाब की सुपरस्टार अभिनेत्री थीं और Tej Sapru ने भी लगभग तेरह भाषाओं में काम करते हुए तीन सौ से भी अधिक फिल्में की। Tej Sapru बताते हैं कि उन्हें एक्टिंग कभी सीखी नहीं थी, वे तो बस पिताजी के साथ सेट पर जाते थे क्योंकि उन्हें एक्शन सीक्वेंस करना पसंद था, इसलिए वे तीन सौ से भी अधिक फिल्में कर पाए। एक एक्टर के लिए इससे बड़ा सौभाग्य कुछ और हो नहीं सकता। Tej Sapru के पारिवारिक माहौल को देखा जाए तो पता चलेगा उन्होंने रेखा की सौतेली बहन धनलक्ष्मी से शादी की थी, जिनसे उन्हें आकांक्षा नाम की बेटी हुई। आज के दौर में भी Tej Sapru अपने पिता की तरह उतने ही जोश के साथ काम कर रहे हैं।